No, no, opposition का तो काम है to be not happy, but मैं उनको सजेस्ट करूंगा कि जो एक बारी बजट को अच्छी तरह पढ़ लें। हम सब ने जब हम निर्मला जी ने सुबह कैबिनेट मीटिंग के बाद जब निर्मला जी प्रेजेंट करी तो उसके बाद हम नॉन स्टॉप बजट को एनालाइज कर रहे हैं, उनको भी मैं रेकमेंड करूंगा कर लें। वो एक वो लाल किताब भी हिला रहे थे, लगता है वो सेलोफिन कवर में थे, वो भी पढ़ी नहीं थी, उसमें पढ़ते तो उन्हीं की कुछ निंदा थी उस, उस रेड बुक में।
जैसे उनका कहना है कि अपने साथियों को खुश करने के लिए कहा है, कुर्सी बचाने के लिए।
नहीं नहीं, देखिए, देखिए साथियों के खुश करने के वाले, अब अगर हम पूरे ईस्टर्न रीजन के लिए, पूर्वोदय के लिए कुछ करते हैं और उसमें बिहार का लाभ होता, क्यों नहीं करेंगे हम? भाई उनको भी करना चाहिए था। अगर आंध्रा के, के को कुछ इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिलेंगे, अभी आपका आंध्रा रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट जो थी ना 2012 की थी, उनके समय की थी, उन्होंने ही नहीं किया। अगर हम कर रहे हैं तो उनको खुशी होनी चाहिए।
सर, इस बजट में यूथ, किसान, महिलाओं सबका ध्यान रखा गया है।
सबका ध्यान है। देखिए मैंने बोला ना, यूथ का वाला बोला, we are talking about 4.1 crore youth getting jobs, we are talking about skilling for them, we are talking about internships for them, and the government is in a sense moving from the informal to the formal sector. Instead of job being at, you get EPFO data से लेके आप पहली आपको नौकरी मिलेगी, उसमें आप बच्चों को महीने का पांच हजार रुपए का इंटर्नशिप का स्टाइपेंड देंगे, फिर इनको एक महीने की सैलरी का वो देंगे। So all this is adding up to a very positive, healthy picture for the economy.